दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको VastuShastra के बहुत ही अनोखे और अद्भुत विचारों के बारे में बताने जा रहे हैं। जी हां दोस्तों, VastuShastra में बताया जाता है कि अगर आप अपने भाग्य को खोलना चाहते हैं तथा भाग्य के दरवाजों को खोलना चाहते हैं तो जैसे ही आप सुबह उठते हैं आपको सबसे पहले ये छह काम जरूर करना चाहिए। दोस्तों, घर के बड़े बुजुर्ग हमेशा कुछ ना कुछ सिखाते रहे हैं जिससे जीवन में कुछ समस्या ना हो। दोस्तों, हमारे देश और समाज में संस्कारों का विशेष महत्व है। ये सभी कार्य न केवल भलाई के लिए होते हैं बल्कि आपकी तरक्की को भी प्रभावित करते हैं। शास्त्रों में भी कुछ बातें बताई गई हैं जिनको पूरा करने से आपका दिन बेहतरीन हो जाएगा। आज हम आपको कुछ ऐसे ही उपाय बताने जा रहे हैं जिनको करने से न केवल मान सम्मान में वृद्धि होगी बल्कि धन आपके साथ भाग्य के दरवाजे भी खुल जाएंगे। तो दोस्तों, आइए जानते हैं बिस्तर छोड़ने के बाद कौन से अच्छे काम हैं जो सबसे पहले करने चाहिए। लेकिन इससे पहले आपसे एक विनती है, कृपया वीडियो को लाइक जरूर करें और दोस्तों को शेयर करना ना भूलें। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा। दोस्तों, सबसे पहले बताया जाता है कि शास्त्रों के अनुसार सुबह उठते ही सबसे पहले दोनों हथेलियों के दर्शन करने चाहिए तथा जमीन पर पैर रखने से पहले पृथ्वी माता से क्षमा मांगनी चाहिए। शास्त्रों में पृथ्वी को हमारी माता बताया गया है जो हमारा बोझ उठाती है। ऐसा करने से आपके सभी दोष दूर होते हैं और शरीर में एक सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होता है। दोस्तों, कहा जाता है कि सुबह हर रोज स्नान करना चाहिए और स्नान करते समय सभी तीर्थ स्थलों और पवित्र नदियों के नाम का जाप अवश्य करना चाहिए। ऐसा करने से आपको सभी तीर्थों का पुण्य मिलता है और संभव हो सके तो हर रोज थोड़ा गंगा जल पानी में मिलाकर नहाना चाहिए। स्नान करने के बाद तांबे के पात्र में जल भरकर सूर्यदेव को जल अर्पित आवश्यक पूर्वक करना चाहिए। ऐसा करने से दिन की शुरुआत अच्छी होती है और आत्मा और मन को ऊर्जा मिलती है। साथ ही कुंडली में सूर्य की शुभ स्थिति रहती है। इसका असर हमारी बुद्धि पर पड़ता है। मान सम्मान के साथ आर्थिक वृद्धि भी होती है। दोस्तों, बताया जाता है कि सूर्यदेव को जल देने के बाद तुलसी को जरूर जल चढ़ाएं और घर के मंदिर में पूजा पाठ जरूर करनी चाहिए। अगर संभव हो सके तो गाय को एक दो रोटी खिलाएं। ऐसा करने से पुण्य की प्राप्ति होती है और घर में कभी भी धन की कमी नहीं रहती और हमेशा खुशहाली बनी रहती है। और दोस्तों, लास्ट में कहा जाता है कि सुबह अगर आप ऑफिस या फिर जरूरी काम से बाहर जा रहे हैं, सबसे पहले माता-पिता का आशीर्वाद जरूर ले लेना चाहिए और फिर देवी देवताओं का ध्यान करें। साथ ही बच्चों को भी जाते वक्त माता-पिता के चरण अवश्य छूने चाहिए। घर से बाहर निकलते समय नासिका में जो स्वर चल रहा हो, सर्वप्रथम उसी पैर को बाहर निकालना चाहिए। दोस्तों, VastuShastra में सबसे पहले अपने भाग्य खोलने के लिए सुबह उठते ही ये छह काम करने के लिए बताया गया है। अगर आपको VastuShastra की ये बातें, ये ज्ञान पसंद आया और अगर आपको ये छोटा सा वीडियो अच्छा लगा तो दोस्तों सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में लिखें ओम नमः शिवाय। वीडियो को लाइक जरूर करें।